नमस्कार, आप देख रहे हैं दहशत, मैं Kuldeep Kumar. uttar pradesh के sonbhadra में एक रोंगटे खड़े कर देने वाली घटना हुई है। हाल के सालों में uttar pradesh की सबसे बड़ी खून खराबे वाली घटना, एक ऐसी घटना जो सीधे तौर पर uttar pradesh की कानून व्यवस्था को चुनौती दे रही है। sonbhadra में बेखौफ बदमाश गांव में घुसते हैं और ताबड़तोड़ गोलियां बरसा देते हैं। बत्तीस ट्रैक्टरों पर सवार तीन सौ लोग गांव में घुसे और लाशें बिछा दी। दरअसल बुधवार को sonbhadra के मूर्तिया गांव में जमीन कब्जाने को लेकर फायरिंग हुई थी। गांव के बाहरी इलाके में सैकड़ों बीघा खेती है, जिस पर गांव के लोग पुश्तैनी तौर पर खेती करते आ रहे हैं। इस जमीन का एक बड़ा हिस्सा गांव के प्रधान के नाम भी है। ग्राम प्रधान यज्ञदत्त ने इस जमीन पर कब्जा करने के लिए अपने साथियों के साथ पहुंचकर ट्रैक्टरों से इस जमीन को जोतने की कोशिश की तो गांव वालों ने इसका विरोध किया। जब गांव वालों ने इसका विरोध किया तो ग्राम प्रधान के साथ आए साथियों ने गांव वालों पर ताबड़तोड़ गोलियां बरसा दी, जिसमें दस लोगों की मौत हो गई और सत्ताईस लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। किसी के हाथ में गोली लगी तो किसी की टांग में, किसी का सिर फूटा तो कोई स्ट्रेचर पर लेटा, कोई रो रहा है, कोई मातम मना रहा है। ये सब sonbhadra जिले में देखने को मिला है।
sonbhadra के अंदर उभा गांव की घटना है, जहां पर आज दो पक्षों में खेत के विवाद को लेकर मारपीट हुई थी, जिसमें एक पक्ष जिसमें उभा गांव का प्रधान है, जिसका नाम है यग, यगवत घुरतिया, ये अपने साथ कुछ ट्रैक्टरों में लोगों को भरकर ले आया और यहाँ के ग्रामीण जो उसकी ज़मीन पर कब्ज़ा किए हुए थे, इ, इ, इनके सामने अपनी खेत खेत की वो जुताई करने लगा ट्रैक्टरों से। जब लोगों ने विरोध किया तो वो अपने साथियों के साथ उन लोगों के ऊपर अंधाधुंध फायरिंग करने लगा, जिसमें लगभग आठ से दस लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। इनको तत्काल सूचना मिलने पर police के यूपी हंड्रेड की गाड़ियों में और थाना मोबाइल की गाड़ियों में और अन्य एम्बुलेंस बुला करके सभी मजरूबों को रॉबर्टगंज के अस्पताल में और प्राइमरी हेल्थ सेंटर ghorawal में कुछ लोगों को भेजा गया है।
फिलहाल इस sonbhadra नरसंहार में police ने ग्यारह नामजद और पचास अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया है। इसमें ग्राम प्रधान के भतीजे समेत चौबीस लोगों को police ने गिरफ्तार किया है। हालांकि मुख्य आरोपी ग्राम प्रधान अभी police की गिरफ्त से बाहर है।
एन बी सी के और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।